जारा गुपा देवासी जीवाई जै शिर्वापा जीवाई जै शिर्वाई जै शिर्वाई तो आट्टा पीसने लाली जो ज़की होती है उसके दो पार्ट होते है एक पार्ट स्तीर होता है और दूसरा पार्ट गति शील होता है तभी तो फिर दाने पीसे जाते हैं अगर दोना भून लग पड़ी तो क्या दाने कीसे जाएंगे एक स्तीर होगा जटका दूसरा गति शील होता फिर दो दाने को पीसता है फिर आटा बनता है जो उसी तरह जो हमारा मन है इसमें भी दो पार्ट होते हैं हमारा जो श्रीर है इंसान का इसके भी दो पार्ट होते हैं एक मन होता है एक तन होता है तो जो मन है वो स्तीर होना चाहिए और जो तन है वो गति मान होना चाहिए तभी हमें अच्छे व्यद्धिक अभुकाने मान कर सकते हैं और तितलियां को पकड़ने के लिएं के पीशे बाब होगे तो तितलियां उड़ जाने अगर आप फूलों का बगीच्चा ही लगा लेंगे तो तितलियां अपने आपी आपी आगे उसके उपर खुद बैठ ज तो बगी चाल लगाना अच्छे है ठोलों का बाग कि पीशे तोड़न अच्छे है पहले फिर तोड़ने से अच्छा है कि बगी चाल लगाने अपने टितलियां अपने अपके आपि बैठ जाएंगी वैस्यां को एग औ करने पड़ेगी अगर गुरीच चाओगा फूलों का तो अपने आपी आके देरों सारी पितलियां बैठ चले जाए और जो माखन की डली होती है उसको भी सेख देना पड़ता है तभी वो डलती है कितनी हाट हुटती है न फिर आप उसको सेख देते हैं फिर वो बिगल जाती है डली होती है जो माख माख उसी तरह जो ये मन है इसको भी भक्ति का सेख देना है तपाना है भक्ति करनी है खीरी आपका मन शांत को को ठीके जी और आप बाबाजी के जानों में लग जाने की बोलिए साथ जी दरवारे की जे कारा मुखा देवासी जीदा अरु शाटे नपार्ची Cay कोलिता जैजी शर्बांदानौ। उडनी ऐसी होूडा कि इक पर keडनी कुलूती जै शर्बांदानौ। जै शर्बांदानौ जै शर्बांदाए।